बिहार में इन दिनों जो चर्चा है वो भोशपूरी इस्टार पवन सिंग की हैं पवन सिंग ने अपने ट्वीटर के हैंडल से जैसे ही ये घोसना किया कि वो काराकार से लोकसवा चुनाओ लड़ेंगे वैसे ही बिहार में सरगर में तेज हो गई है क्योंकि पवन सिंग पहले बीजेपी के काफी लोगपिरिये नेता थे और परधान मंतरी नरेंद्र मोदी के बहुत बड़े सपोर्टर में उनकी गिंती होती थी कई भोजपुरी गाने भी वो उनके लिए गा चुके हैं लेकिन काराकार लोकसवा चेतर से चुनाओ का एनांस्मेंट होने के बाद उनके गाउं में क्या महौल है जो कहरी जो कि उनका गाउं है बढ़ारा परखंड के अंतरगत आता है उनके गाउं में उनके परिवार में लोग कैसे उनको सपूर्ट करेंगे क्या उनका कहना है हम इन सब चीजों को जानने के लिए उनके गाउं जो कहरी पहुँच चुके हैं यहां पर ग्रामिण है उनके परिवार के सदस्य है हम उन लोगों से बात करते हैं पवन सिंग जैसे ही चुनाव लड़ने का घुसना किये, गाउं में आप लोग ग्रामिड होने के नाते, उनके करीबी होने के नाते, किस तरीके से महसूस कर रहे हैं? कि हमारे भाई पवन सिंग काराकाट संसदिये चेतर से चुनाव लड़ने का निश्ची किये हैं, और उनको वहां के जनता के सपोर्ट से वहां चुनाव लड़ने का निड़ने किये हैं, तमाम वहां के ग्रामिड, तमाम हर बिधान सबाचेतर के ग्रामिड उनको सपोर्ट कि जुकःरी ग्राम में तमाम हर्सो उल्लास के साथ पूरे जंता हम लोग हरसित हैं कि हमारे ग्राम से ये निश्चित हो गया है ये निश्चित हो चुका है कि पमण सिंग वहां से जीतेंगे क्योंकि वहां के जनता का सपोर्ट से वो निर्दलिये चुनाव लड़ने जा रहे हैं आप लोग तमाम चर्चा इधर का उधर का बहुत सारे सुने होंगे कि आरजेडी तो बीजेपी तमाम लेकिन चुकी कि पौण सिंग आरा से लड़ेंगे यहां से लड़ेंगे वहां से उनका जो मन था कोई भी आदमी चाहता है कि हम अपने ग्रामीड छेतर से लड़ें लेकिन चुकी बीजेपी अगर टीकिट वहां से नहीं दी आरके सिंग को टीकिट दी तो सुभ कामना है उनको भी पर यह जान लीजिए कि काराकाट विधान सबास के जनता पमन सिंग को बुलाई है और व चुनाओ परचार में लगेंगे और हमारा भाई जीत कर निश्चित सांसत बनेगा अजोकारी और भोशपूर जीला का नाम रोसन करेगा गाओं के बुजूर्ग वेक्तियों में आपकी घिंती होती है पाउन सिंग आपके सामने बच्चे होंगे जब होंगे तो जब चुन पूरा गाओं पूरा पंचाइत पूरा जनता सब तयार है असाब तौन मन धन से उनको सहता करेगा सब हम लोग जाएंगे बहुत मांगने के लिए उनसे हम लोग में बहुत खुसी है अज जीतेंगे भी यह भी गारांटी है विजेपी ने उनको टिकट नहीं दिया इस बा पाइए हम आपको निर्दलिये जीतवाएंगे वहां का जनता मतलब कि ठीक है हम लोग भी इधर से अपना साहता करेंगे और दूसरी तरफ माले के राजा राम सिंग परतियासी है क्या लगता है कि वहां पर मुकबला होगा या असान रहेंगा पाउन सिंग के साथ मुकबल लड़ाई नहीं है तो बहुत आगे है पहले भी यहां कोई चुनाव लड़ चुके है ऐसा उनके परिवार मने अलेक्शन हुआ है छोटा मोटा ते गाओं घर का बात समझते है यह दूसरा बात होता है वह दूसरा बात होता है बिलकुल है बिलकुल है गुन है क्या गुन इतना बड़ा कलाकार है कौन को है नहीं है और आप एलिनिया भर्मन कर रहिए विदेश भर्मन कर रहा है और रह गया कोई बात का सीख़ाता है वानिया की एक लाइन अपना होता है लेकिन और निया धून सब्सक्राइब मांग की आप उनके गाओं के लोग थे पवंत स्िंग ने जैसे लोक सबस्वार्च चुनाओं में अपना गोष्चना किया कि वो करा काट से निर्दलियद चुनाओं लड़ेंगे, वैसे ही गाओं में खुसी का महपा है, हर्सो लाज के साथ यहां के लोगता क कहना है, कि हमनोग तनम Cobain से केली तयार है कारा-काट भी जाएंगे और वहाँ पर फावन शिंग की लडायी नहीं नहीं है वहांपर जो पहले से अंडिये के उपेहंद्र कुछ वहाप अजय मालिक राजा-राम सिंग से तो इन लोग ऑसरी यह बता है कि उन लोगों से